हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। वीडियो की शुरुआत बहुत ही खूबसूरत गुड़हल के फ्लावर के साथ। और ये प्लांट मैंने कटिंग से ही तैयार किया था। ऊपर टेरिस पे ये पॉट में लगा हुआ था और जिसे मैंने नीचे शिफ्ट कर दिया है। दो फ्लावर आज खिले हुए हैं, क्यारी में लगा दिया है मैंने। एक और प्लांट है जिसको भी मैंने कटिंग से ही तैयार किया था और ये इसको भी मैंने नीचे शिफ्ट कर दिया है। अभी मानसून के सीज़न में ये बहुत अच्छे से ग्रो हो जाएंगे। और आज की वीडियो में मैं तीस से भी ज़्यादा ऐसे प्लांट, house plant share करने वाली हूँ जिनको आप अभी जुलाई अगस्त के महीने में बहुत इजीली कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा सबसे पहला प्लांट है कोलियस का। कोलियस बहुत ही खूबसूरत फोलियस वाला प्लांट होता है। बहुत सारे वैरायटी के कोलियस के प्लांट आपको नर्सरी में मिल जाएंगे। ये देख रहे हैं, मैंने बहुत सारे कटिंग्स लगा दिए हैं और सारे कटिंग्स रेडी हो गए हैं। इसकी कटिंग फेल नहीं होती फ्रेंड्स, वेल ड्रेन सॉइल होनी चाहिए, सैंडी सॉइल, उसमें आप लगा दीजिए तो आपका प्लांट रेडी हो जाएगा। वैसे तो ये किसी भी मौसम में ग्रो हो जाता है, तो इसको भी लगाइए। और दूसरे नंबर पर हमारा स्नेक प्लांट है, जिसे सेंसिविरिया का प्लांट भी कहते हैं। सबसे अधिक मात्रा में ऑक्सीजन रिलीज़ करने वाला house plant माना जाता है स्नेक प्लांट को। और बहुत सारी वैरायटी इसकी मिलती है नर्सरी में। ये देख रहे हैं वो ड्रॉफ वैरायटी है, नॉन वेरीगेटेड, और ये वाला आप देख रहे हैं वो वेरीगेटेड टॉल वैरायटी है। ये देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये इसमें नॉन वेरीगेटेड टॉल वैरायटी भी आता है, वो भी है मेरे पास, आपको दिखाऊंगी। तो इसका भी आप बेबी प्लांट ऐसे खींच के निकाल लीजिए और लगा दीजिए। देखिए ये नॉन वेरीगेटेड टॉल वैरायटी है, तो इसको भी आप अभी लगा सकते हैं। और नेक्स्ट हमारा प्लांट है बहुत सुंदर प्लांट एग्लोनिमा। ये लिपस्टिक एग्लोनिमा है और बहुत सारे वैरायटी में इसके प्लांट आपको नर्सरी में मिलेंगे। ये ग्रीन पत्तों वाला है और देखिए कितना खूबसूरत फोलियस होता है इसका। और ये वाला देखिए फ्रेंड्स, ये तो बहुत ही खूबसूरत प्लांट है एग्लोनिमा का और काफ़ी महंगा भी मिलता है नर्सरी में। दो सौ से शुरू होता है इसका प्राइस, तीन सौ चार सौ तक भी इसके प्लांट मिलते हैं। और इसको भी सेपरेट करके आप अभी लगा सकते हैं। यदि आपके किसी संबंधी के यहाँ है, फ्रेंड के यहाँ, तो उससे आप ले सकते हैं। बहुत सारे नीचे से बेबी प्लांट निकलते हैं और रेगुलर इसमें पानी टपका है, इसलिए इसके पत्ते ख़राब हो गए हैं। तो बारिश का जो रेगुलर पानी होता है उसको उससे बचाना होता है इस प्लांट को। और ये देखिए अभी दो तीन चार दिन पहले ही मैंने इनको सेपरेट किया है। बेबीज़ निकल रहे थे बहुत सारे, तो मैंने ये देखिए अलग कर दिया है। और नेक्स्ट जो हमारा प्लांट है क्रीपिंग चार्ली का है, ये वाइन वाला प्लांट है और इसको आप हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं। ये भी परमानेंट प्लांट होता है, house plant और सजावटी प्लांट। देखिए इस तरह से आप कटिंग ले लीजिए, इस तरह से देख रहे हैं, तीन चार इंच की कटिंग ले लीजिए। और एक नोड एरिया भी यदि आप दबाते हैं तो इसमें रूटिंग शुरू हो जाती है। तो ये भी बहुत इजीली कटिंग से ग्रो होने वाला प्लांट है। अभी इसकी कटिंग आप ज़रूर लगाएं।
ये देखिए इस तरह से सिंपल तरीका है, जैसे हम कोलियस की कटिंग लगाते हैं वैसा ही इसकी कटिंग लगा के आप प्लांट तैयार कर सकते हैं। बहुत सुंदर प्लांट होता है ये क्रीपिंग चार्ली का। नेक्स्ट है सिंगोनियम। सिंगोनियम की भी बहुत सारी वैरायटी आती है नर्सरी में और ये जो देख रहे हैं वो छोटे पत्तों वाला ड्रॉफ वैरायटी का सिंगोनियम का प्लांट है। इसको भी मैंने कुछ दिन पहले, अभी तीन चार दिन पहले ही सेपरेट किया है। देख रहे हैं कई बार मैंने हैंगिंग बास्केट में आपको दिखाया था और मैंने डिवाइड करके अलग कर दिया। नेक्स्ट है हमारा एलुमिनियम प्लांट। ये देख रहे हैं इसका फोलियस कितना खूबसूरत है। ये कटिंग से ही रेडी किया था मैंने, तीन चार महीने पहले ही कटिंग लगाई थी, इसलिए इसका प्लांट छोटा है। तो आप इसको भी अपने गार्डन में कटिंग से ऐड कर सकते हैं अभी मानसून के सीज़न में। नेक्स्ट जो हमारा प्लांट है सॉन्ग ऑफ इंडिया, इसे ड्रेसिना की ही एक वैरायटी है, ड्रेसिना रेफ्लेक्सा भी बोलते हैं और जो कॉमन नाम है इसका सॉन्ग ऑफ इंडिया है। और इसकी टीप वाली कटिंग आप लीजिए, जैसे ये लंबा हो गया है ये ब्रांच, तो इसको मैं कट करूँगी ऊपर से और इसको कटिंग लगा दूँगी तो ये प्लांट रेडी हो जाएगा और हमारा जो पुराना प्लांट है वो घना भी हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा प्लांट है बेबी टीयर्स। बेबी टीयर्स भी बहुत इजीली कटिंग से ग्रो हो जाता है। इसकी एक डाली आप ले लीजिए और लगा दीजिए, देखिए कितना खूबसूरत लगता है हैंगिंग बास्केट में। तो ये प्लांट को भी अभी आप कटिंग से रेडी कर सकते हैं। कितना सुंदर लगता है हैंगिंग बास्केट में, देखिए दूर से दिखाती हूँ। नेक्स्ट है हमारा जो प्लांट है वो टेंगल हार्ट का है। टेंगल हार्ट की कटिंग भी बहुत इजीली ग्रो हो जाती है। छोटी सी छोटी कटिंग आप लीजिए और प्लांट आपका तैयार हो जाएगा। तो इसको भी आप अभी लगाइए फ्रेंड्स, बहुत खूबसूरत लुक देता है हैंगिंग बास्केट में और पूरा कवर कर लेता है। इसके लटकते हुए ब्रांच बहुत ही सुंदर दिखते हैं। नेक्स्ट जो हमारा प्लांट है वो टर्टल वाइन का है। टर्टल वाइन भी बहुत सुंदर फोलियस वाला प्लांट होता है। ये देख रहे हैं इस तरह से इसके लटकते हुए जो ब्रांच होते हैं वो देखने में बहुत सुंदर लगते हैं। इसकी भी छोटी सी छोटी कटिंग ग्रो हो जाती है। और नेक्स्ट है वो सीडम है। सीडम की बहुत सारी वैरायटी मिलती है। ये एक वैरायटी है मेरे पास और जितने भी प्लांट्स मैं आपको शो करा रही हूँ वो मेरे पास हैं, इस उसी को कराऊंगी फ्रेंड्स। ये देख रहे हैं सीडम, इसकी भी कटिंग बहुत इजीली ग्रो हो जाती है। और नेक्स्ट है वंडरिंग जू। वंडरिंग जू तो बहुत जल्दी ग्रो होने वाला प्लांट होता है। इसके जो ब्रांच होते हैं उसमें रूट्स निकलते रहते हैं और उसी को आप दबा दीजिए नोड एरिया को जहाँ से पत्ते निकलते हैं तो आपका प्लांट रेडी हो जाएगा। और नेक्स्ट जो प्लांट है वो हमारा स्वीट पोटैटो वाइन है और जो टेरिस पे रखा हुआ है वो काफ़ी घना हो गया है, मैंने कई बार आप लोग से शो किया है। तो इसकी भी छोटी सी छोटी कटिंग इजीली ग्रो हो जाती है, तो इसको भी आप ज़रूर लगाइए।
और नेक्स्ट जो हमारा प्लांट है वो पोथोस है, जिसे मनी प्लांट भी कहा जाता है। इसमें भी बहुत सारी वैरायटी आपको देखने को मिलेंगी। मेरे पास दो प्रकार के पोथोस हैं, ये सिंपल वाला पोथोस है और एक मार्बल मनी प्लांट है। और देखिए इस तरह से आप सजावट कर सकते हैं मनी प्लांट को छोटे से प्लांटर में लगाकर, अंदर में इंडोर भी रख सकते हैं, रूम में सजावट के तौर पे, पानी में भी ग्रो कर सकते हैं। तो इसकी भी कटिंग बहुत इजीली ग्रो हो जाती है। ये देखिए ये मार्बल मनी प्लांट है, हैंगिंग बास्केट में भी बहुत सुंदर लुक आता है इसका। तो इसको भी आप ज़रूर लगाइए अभी मानसून के सीज़न में। और यहीं पर देखिए मेरा प्लांट रखा हुआ है मॉर्निंग ग्लोरी का। नेक्स्ट जो प्लांट है हमारा एक्लिफा का है। एक्लिफा भी कटिंग से बहुत जल्दी ग्रो हो जाता है और ये प्लांट आप देख रहे हैं उसको मैंने कटिंग से ही तैयार किया है। और बहुत सारे इसके कलर्स मिलेंगे आपको सुंदर सुंदर पत्तों वाले। तो ऊपर की टीप वाली कटिंग आप पाँच छः इंच की तोड़ लीजिए और लगा दीजिए तो आपका प्लांट तैयार हो जाएगा। नेक्स्ट है ड्रेसिना। ड्रेसिना की ही एक वैरायटी है ये और ये भी कटिंग से बहुत जल्दी तैयार हो जाता है। तो अभी जुलाई अगस्त के महीने में इसको भी आप कटिंग से अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें और अपने गार्डन के कलेक्शन को बढ़ाएँ। नेक्स्ट है हमारा पेडिलेंथस, जिसे डेविल्स बैकबोन भी कहते हैं, जिग जैग प्लांट भी बोलते हैं। इसमें भी दो तीन वैरायटी आपको देखने को मिलेगी। ये वेरीगेटेड है, इसमें नॉन वेरीगेटेड भी आता है जो मेरे टेरिस पे रखा हुआ है। और इस तरह से बहुत सारे प्लांट्स नीचे से मल्टीप्लाई होते रहते हैं और कटिंग इसकी इजीली ग्रो हो जाती है। आप छोटी सी कटिंग लगाकर इसको तैयार कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा जो प्लांट है वो एरो रूट का प्लांट है। देख रहे हैं फ्रेंड्स, बहुत सुंदर फोलियर्स वाला प्लांट होता है। देखिए इसके जो पत्तों का वेरिएशन होता है वो देखने लायक होता है फ्रेंड्स। ये इसका ये विंटर में ही डोरमेंसी में जाता है, इसके जो पत्ते हैं वो बिल्कुल सूख जाते हैं। उसके बाद जैसे ही फरवरी का मंथ आता है फिर से इसमें ग्रो शुरू हो जाता है। और देखिए इस तरह से आप उखाड़ लीजिए एक प्लांट और नया प्लांट तैयार कर सकते हैं, नीचे से जो प्लांट निकलते हैं उनको। और नेक्स्ट हमारा प्लांट है वो रियो का प्लांट है, जिसे बोट लिली भी कहते हैं। ये वेरीगेटेड है और ये वाला देख रहे हैं वो नॉन वेरीगेटेड है। तो इसकी भी कटिंग बहुत इजीली ग्रो हो जाती है। इस तरह से आप तोड़ लीजिए और अपने गार्डन में इसको नया प्लांट तैयार कर ले, कर सकते हैं कटिंग से। नेक्स्ट हमारा जो प्लांट है वो क्रोटोन का है। क्रोटोन में बहुत सारी वैरायटी मिलेगी आपको। मेरे पास तीन वैरायटी है और तीनों को ही मैंने कटिंग से ही तैयार किया है। ये देख रहे हैं ये वाला, तो इसकी कटिंग भी बहुत अच्छे से चल जाती है। सेमी हार्ड कटिंग लीजिए और तैयार कर लीजिए क्रोटोन के प्लांट को। देख रहे हैं बहुत सुंदर। वैसे दो तीन क्रोटोन के नए प्लांट मैंने ऊपर टेरिस में लगाए हैं कटिंग। और नेक्स्ट जो प्लांट है मेरा अरेलिया का प्लांट है। तीनों प्लांट आप देख रहे हैं अरेलिया के, तीनों को मैंने कटिंग से ही लगाया है। फरवरी के मंथ में मैंने लगाया था। कटिंग लगाने का सबसे जो बेस्ट मौसम होता है, एक तो फरवरी का होता है फ्रेंड्स और एक अभी मानसून का होता है। तो जल्दी जल्दी इसको भी कटिंग आप लगा लीजिए टीप वाली।
नेक्स्ट जो प्लांट है हमारा ये ड्रेसिना मार्जिनाटा है। ड्रेसिना की ही एक वैरायटी है, दो कलर कॉम्बिनेशन के हैं मेरे पास, एक ये वाला और एक रेड वाला, ये देख रहे हैं ये। तो इसकी भी कटिंग आप अच्छे से लगा सकते हैं, दोनों को मैंने कटिंग से ही तैयार किया है। नेक्स्ट जो प्लांट है वो पिपरोमिया का है, जिसे बेबी रबर प्लांट भी बोलते हैं। ये देखिए, ये कटिंग से लगा है, बाजू में जो देख रहे हैं, और ये वाला जो देख रहे हैं उसको मैंने ख़रीदा है। तो इसका भी प्लांट कटिंग से तैयार हो जाता है। वैसे तो ये पत्ते से भी तैयार हो जाता है, लेकिन उसका प्रोसेस धीमा चलता है। नेक्स्ट जो प्लांट है हमारा जेड प्लांट है, और आप सभी जानते हैं जेड प्लांट लकी प्लांट माना जाता है, शुभ होता है हमारे घरों में लगाना। और इसकी देखिए तीन चार इंच की कटिंग भी चल जाती है। नेक्स्ट जो है हमारा डस्टी मिलर, जिसे सिल्वर डस्ट भी बोलते हैं, और इसकी भी कटिंग चल जाएगी, ऐसा मैं मान के चल रही हूँ। मैंने दो कटिंग लगाई है। तो हमें अपने गार्डन में इस तरह से प्रयोग करना चाहिए, प्रयास करना चाहिए कटिंग लगाने का, तो इसकी कटिंग भी आई होप चल जाएगी। नेक्स्ट जो प्लांट है सफलेरा का प्लांट है, और इसमें भी दो तीन वैरायटी आपको देखने को मिलेगी, वेरीगेटेड, नॉन वेरीगेटेड। ये जो देख रहे हैं वो वेरीगेटेड है, तो इसको भी आप कटिंग से तैयार कर सकते हैं। ऊपर टीप वाली कटिंग ले लीजिए और लगा दीजिए। नेक्स्ट जो प्लांट है हमारा स्पाइडर प्लांट है फ्रेंड्स। स्पाइडर प्लांट के इस तरह से रनर निकलते हैं और रनर को आप मिट्टी में दबा दीजिए कट करके, तो आपका प्लांट रेडी हो जाएगा। ये देखिए मैंने एक प्लांट यहाँ पर रेडी किया है रनर से। और नेक्स्ट जो है बहुत ही खूबसूरत house plant, जिसे प्रायः सभी लोग लगाना पसंद करते हैं, अरिका पाम। अरिका पाम को भी आप कटिंग से लगा सकते हैं। कटिंग से तो नहीं बोलेंगे, डिवाइड करके इस तरह से नीचे से बहुत सारे इसके प्लांट्स मल्टीप्लाई होते रहते हैं। ये देखिए तीन प्लांट यहाँ लगाए थे मैंने, पाँच बन गया, और यहाँ दो लगाए थे वो चार हो गया है। तो इसको हम सेपरेट कर सकते हैं अभी मानसून के सीज़न में या फिर फेब के सीज़न में। तो इसको भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं। और नेक्स्ट जो प्लांट है हमारा डिफेनबेकिया का है। डिफेनबेकिया भी कटिंग से बहुत इजीली ग्रो हो जाता है। इसको जैसे आप यहाँ पर तीन ब्रांच देख रहे हैं तो एक ब्रांच को मैं तोड़ के अगर सेपरेट करूँ तो वो प्लांट ग्रो हो जाएगा। और ये जो ब्रांच आप देख रहे हैं इसको भी मैं चार चार इंच, दो दो, तीन तीन इंच ऐसे कट कट करके लगा दूंगी तो उसके भी प्लांट रेडी हो जाएंगे। नेक्स्ट जो प्लांट है वो फिलोडेंड्रन का है फ्रेंड्स। ये फिलोडेंड्रन की एक वैरायटी है, इसमें बहुत सारे आपको वैरायटी देखने को मिलेंगी। तो इसको भी आप सेपरेट कर सकते हैं। इसके भी बेबीज प्लांट निकलते रहते हैं नीचे से बहुत सारे, तो उसको आप अलग-अलग करके लगा सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा अजवाइन का प्लांट। इसकी पत्तों से बहुत अच्छी, मतलब प्लांट से बहुत अच्छी खुशबू आती है और ये भी देखने में बहुत सुंदर प्लांट होता है, तो इसको भी आप कटिंग से तैयार कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा पोल्का डॉट। पोल्का डॉट को भी आप कटिंग से रेडी कर सकते हैं। प्लांट यदि आपका बचा हुआ है, ख़राब हो रहा है, तो उसको आप प्लांट कटिंग लगाकर सेव कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा पर्पल हार्ट का प्लांट है, ये देख रहे हैं फ्रेंड्स, हार्ट शेप में इसके फ्लावर खिलते हैं और अभी दोपहर का समय है तो इसके फ्लावर बंद हो गए हैं। सुबह सुबह इसके फ्लावर बहुत अच्छे से दिखते हैं पर्पल कलर के, तो इसकी भी कटिंग बहुत इजीली ग्रो हो जाती है और बहुत खूबसूरत प्लांट होता है हैंगिंग बास्केट के लिए। और नेक्स्ट जो प्लांट है वो लालसा का प्लांट है, इसे लाल बादशाह भी बोलते हैं और इसकी कटिंग भी बहुत ईजीली ग्रो हो जा ग्रो हो जाती है और इसको हैज़ के लिए लगाया जाता है ग्राउंड कवर करने के लिए। और देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से इसकी टीप वाली कटिंग तीन चार इंच की आप लगा दीजिए तो आपका प्लांट रेडी हो जाएगा। तो इस तरह से मैंने जितने मेरे पास प्लांट थे उन्हीं को मैंने शो किया है। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर like, share और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।